Welcome student, welcome to our YouTube channel technical math guruji. आज के इस वीडियो में हम solving quadratic equation by formula method देखने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हमने प्रीवियस वीडियोस में हमने क्या देखा थोड़ा सा रिकैप्चुलेशन कर लेते हैं। What is quadratic equation, general form of quadratic equation, roots of quadratic equation, ये टॉपिक हमारे हो गए हैं। प्रैक्टिस सेट 2.1 हो गया, फिर solving quadratic equation by factorization method हो गया, प्रैक्टिस सेट 2.2 हो गया, solving quadratic equation by completing square method हो गया और प्रैक्टिस सेट 3.3 हो गया। अगर आपने हमारे पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके पूरी की पूरी लिस्ट आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक। आज का हमारा टॉपिक है solving quadratic equation by formula method. तो सबसे पहले हम देखेंगे a x square plus b x plus c is equal to zero is called general form of quadratic equation, या फिर इसे हम कहेंगे standard form of quadratic equation. तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, ये जो ए है ये a coefficient of x square है, ओके। जो बी है वो है कोफिशिएंट ऑफ एक्स और जो सी है वो है constant term. Okay student, this is the general form of quadratic equation x square plus bx plus c is equal to 0, where a is coefficient of x square, b is coefficient of x and c is constant term. Now come to the formula. Remember this formula, x is equal to minus b plus or minus under root b square minus 4ac upon 2a. अब इस फॉर्मूले को थोड़ा सा अगर हम अलग करते हैं तो ये दो फॉर्मूले के अंदर ये चेंज हो जाता है। X is equal to minus b एक मरतबा प्लस के साथ होगा, plus under root b square minus 4ac upon 2a, और x is equal to minus b minus under root b square minus four a c upon two a. तो अब ये दोनों फार्मूलों को मिलाकर एक फार्मूला बन गया। इसको अगर आपसे कहा जाए कि इसको अलग कीजिए तो आप इस तरीके से इसको अलग कहते हैं। अब इसके अंदर बच्चों जो b square minus four a c है is called discriminant of quadratic equation. ये टर्म याद रखिए, आपको एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ सकता है फाइंड द डिस्क्रिमिनेंट। जब आपको क्वेश्चन आए तो आपको क्या मालूम करना होता है, b square minus four a c का वैल्यू आपको मालूम करना होता है। तो ये जो डिस्क्रिमिनेंट है वो ग्रीक लेटर डेल्टा यानी कि एक छोटा सा ट्रायंगल बनाया जाता है, डेल्टा से इसको डिनोट किया जाता है। तो formula method में ये फार्मूला हमें यूज करना है। चलिए एक क्वेश्चन ले लेते हैं, आपको बहुत आसानी से अच्छी तरह समझ में आएगा। एग्जाम्पल नंबर वन देखिए बच्चों, solve quadratic equation using formula method. तो समय पहले हम क्वेश्चन लिख लेंगे, इसके बाद बच्चों हम ये देखेंगे कि क्या ये quadratic equation स्टैंडर्ड फॉर्म में है या नहीं है। तो इसको हम कंपेयर करेंगे और हम लिखेंगे comparing with a x square plus b x plus c is equal to zero. अब यहाँ पर आपके जहन में ये क्वेश्चन आएगा बच्चों के यहाँ पर a x square plus b x plus c is equal to zero है, बट यहाँ पर ये जो इक्वेशन है एम स्क्वायर वाली है, तो इसका हम जनरल फॉर्म इस तरीके से बना सकते हैं, a m square plus b m plus c is equal to.
zero. तो m वाली quadratic equation है तो आप a m square plus b m plus c is equal to zero लिख सकते हैं या फिर a x square plus b x plus c is equal to zero भी लिख सकते हैं। तो अब इसको जब हम कंपेयर करेंगे तो हमें मिलेगा कि what is the value of a. A क्या है बच्चों, इससे पहले हमने बताया कि वो कोफिशिएंट ऑफ एम स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ पर a is equal to one. What is the value of b, coefficient of x, यानी कि यहाँ पर कोफिशिएंट ऑफ m आपको मिल जाएगा माइनस फोर्टीन। उसके बाद what is constant term, what is the value of c, आप कंपेयर करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो कांस्टेंट टर्म है यहाँ पर है वो थर्टीन। तो a is equal to one, b is equal to minus fourteen, c is equal to thirteen. अब आपको क्या करना है, डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू मालूम करना है, यानी कि आपको b square minus four a c ये मालूम करना है। अब आपको b का वैल्यू मालूम है, a और c का वैल्यू मालूम है, तो b स्क्वायर यानी कि आप देखेंगे यहाँ पर b की जगह रखेंगे हम minus fourteen square minus four into a का वैल्यू है वन इंटू सी, सी का वैल्यू है यानी कांस्टेंट टर्म है थर्टीन। अब आप क्या करेंगे, माइनस फोर्टीन का स्क्वायर करेंगे, आपको मिल जाएगा प्लस वन नाइन्टी सिक्स, क्योंकि माइनस नंबर का जब स्क्वायर करते हैं तो आंसर प्लस में आता है। देखिए minus four into one into thirteen आप करेंगे तो थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू यानी कि माइनस फिफ्टी टू मिल गया। अब वन नाइन्टी सिक्स में से फिफ्टी टू हमें माइनस करना है तो आपको मिल जाएगा प्लस वन फोर्टी फोर। हमें b square minus four a c का वैल्यू मिल गया है वन फोर्टी फोर। अब हम फार्मूला यूज करेंगे तो हमारा फार्मूला क्या रहेगा बच्चों, अब चूंकि ये quadratic equation m वाली है तो यहाँ पर हम लिखेंगे m is equal to minus b plus और minus under root b square minus four a c upon two a. Okay, clear है यहाँ तक बच्चों। अब हम वैल्यूज पुट अप करेंगे, m is equal to minus b यानी कि b का वैल्यू हमें मिला है माइनस फोर्टीन, तो माइनस इंटू माइनस फोर्टीन हो जाएगा, प्लस और minus under root b square minus four a c, discriminant का वैल्यू देखिए बच्चों वन फोर्टी फोर है तो यहाँ पर हम लिखेंगे वन फोर्टी फोर अपॉन टू, ए का वैल्यू है वन, तो ये हो गया two into one. Then m is equal to, अब देखिए माइनस को माइनस से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा प्लस फोर्टीन प्लस और माइनस, अगर 144 का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो आपको मिलेगा 12, क्योंकि 12 का स्क्वायर है 144, तो 144 का स्क्वायर रूट 12 हो गया एंड ये आपको मिल गया बच्चों टू इंटू वन मतलब टू। चलिए नेक्स्ट स्टेप की तरफ आते हैं। Then m is equal to, एक मरतबा प्लस के साथ लिखेंगे, एक मरतबा माइनस के साथ लिखेंगे, 14 प्लस 12 अपॉन टू और m is equal to 14 minus 12 upon two. Then m is equal to 14 plus 12 आपको मिल जाएगा, 14 में 12 प्लस करेंगे तो 26 upon two. Then m is equal to two one ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो m का वैल्यू मिल गया आपको बच्चों 13। अब इधर वाली इक्वेशन सॉल्व करेंगे, m is equal to 14 minus twelve आपको मिल जाएगा two upon two. Then m is equal to ये टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू हो जाएगा और आंसर आएगा वन। तो अब यहाँ पर दो रूट्स हमें मिल गए हैं, एक रूट मिल गया है थर्टीन और दूसरा रूट मिल गया है वन। तो फाइनल आंसर आप लिखेंगे, आप लिखेंगे the roots of given quadratic equation is 13 and 1, या फिर आप लिख सकते हैं 13 and 1 are the roots of given quadratic equation. Understood? Let's move to the next question. अब देखिए example number 4 ले लेते हैं। Example number 4 is 25x square plus 30x plus nine is equal to zero. इसका भी प्रोसीजर सेम है। सबसे पहले हमें ये देख लेना है क्या ये quadratic equation स्टैंडर्ड फॉर्म में है, तो ये quadratic equation स्टैंडर्ड फॉर्म में है, तो इसको हम कंपेयर करेंगे। हम लिखेंगे comparing with a x square plus b x plus c is equal to zero, then a is equal to what 25 हो जाएगा, b is equal to what 30 and constant term c is equal to 9। तो सबसे पहले हमें डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू मालूम करना है, तो b square minus four a c का वैल्यू हम मालूम करेंगे। चलिए बी स्क्वायर मीन्स 30 का square minus four into a, a है हमारा 25 इंटू सी, कांस्टेंट टर्म है 9। 30 का स्क्वायर करते हैं तो आपको मिल जाएगा 900 माइनस 25 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा 100 और 100 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 900, यानी कि आपको b square minus four a c का वैल्यू मिल गया है बच्चों 0। चलिए ये हमें डिस्क्रिमिनेंट मालूम हो गया b square minus four a c. अब फार्मूला रखते हैं। अब हमारा फार्मूला है x is equal to minus b plus और minus under root b square minus four a c upon two a. ये फार्मूला अच्छी तरह याद कर लीजिए। Then x is equal to minus b का वैल्यू आप देख रहे हैं यहाँ पर 30 है तो हम 30 लिख देंगे, प्लस 30 है, प्लस और minus b square minus four a c का वैल्यू, डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू हमें मिल गया है 0 अपॉन टू इंटू ए, ए का वैल्यू है 25। ओके स्टूडेंट, अंडरस्टूड, यहाँ तक क्लियर है। तो ये हो जाएगा x is equal to minus thirty plus और माइनस, यानी कि ये हो गया 0 और प्लस और माइनस 0 मतलब 0 ही है, अपॉन ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी। तो अब आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं x is equal to minus thirty upon fifty, एक मरतबा प्लस जीरो के साथ, एक मरतबा माइनस जीरो के साथ। अगर हम आपको समझाएंगे तो इस तरीके से बता सकते हैं अपॉन फिफ्टी। तो अब देखिए दोनों भी रूट आपको सेम मिलने वाले हैं। देन x का वैल्यू हो जाएगा student minus thirty upon fifty और ये जीरो जीरो अगर हम कैंसिल करते हैं then x is equal to minus three upon five और यहाँ पर भी अगर हम सेम लेते हैं x is equal to minus thirty upon fifty, ये जीरो जीरो आप कैंसिल कर सकते हैं, then x is equal to minus three by five. तो यहाँ पर जो रूट्स मिल रहे हैं हमें दोनों भी सेम मिल रहे हैं, तो आप लिखेंगे minus three by five comma minus three by five are the roots of given quadratic equation. Understood student? तो इस वीडियो में हमने एग्जाम्पल नंबर 1 सॉल्व किया और एग्जाम्पल नंबर 4 सॉल्व किया। हम उम्मीद करते हैं कि ये दोनों एग्जाम्पल्स आपको अच्छी तरह समझ में आए होंगे। तो अगर हमारे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं, हमारा समझाने का मेथड आपको समझ में आ रहा है, कमेंट्स के जरिए हमें बताइए और हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you for watching our videos.